हरिओम। आप सभी साधक साधिका को मेरा प्रणाम, गुरुवर और माँ को मेरा नमन, आचार्य जी को मेरा नमन। मैं हसमुख वाघेला Maharshi Arvind Foundation की ओर से और ETHNIC SCIENCE FOUNDATION की ओर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम यहाँ सभी उपस्थित हुए हैं एक अच्छे ज्ञान और अच्छे तत्वबोध का जो ज्ञान के लिए हम यहाँ पे एकत्रित हुए हैं। तो तत्वबोध, उसमें हमने तत्वबोध का ये किया है। तत्वबोध क्या है? तत्वबोध यानी स्वयं का विकास। तो कैसे व्याख्यान और चर्चा के माध्यम से स्वयं के ज्ञान के महत्व का प्रसार करना, तो इसके लिए हमने Ved Haripath को चुना है और आप सभी का स्वागत करते हैं। और इसी के साथ आज के आचार्य जी है श्री भगवती माई, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि आप आइए, आपका स्वागत है और आप प्रार्थना के साथ इस सत्र की शुरुआत करें। धन्यवाद।
सभी को हरि ओम प्रणाम।
हरिओम प्रणाम।
आज, आज की सेवा मेरे तरफ आई है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। और गुरुदेव की कृपा है कि ऐसी सेवा हमको मिलती है तो हमारा भी जीवन, जीवन एक प्रफुल्लित और अच्छे मार्ग पे चलता है। तो इस भाव, ऐसा भाव करते हुए मैं प्रार्थना शुरू करती हूँ। आप सभी लोग हाथ जोड़े। ओम गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ध्यानमूलं गुरुर्मूर्ति पूजामूलं गुरुर्पदं मन्त्रमूलं गुरुर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरुर्कृपा। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। ॐ नमो जियाद्या वेदप्रतिपाद्या जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा। पिछले गुरुवार के दिन अपन ने प्रश्न उत्तर के संदर्भ में बातचीत करे थे और उसमें उसके पहले का जो गुरुवार था उस गुरुवार को योग याग विधि येनी नवे सिद्धि वायाची उपाधि दंभ धर्म इस पंक्ति का विवेचन हुआ था और उसके बाद में उसका प्रश्न उत्तरी हो गई थी। अभी हम पांचवा अभंग का अगला अगली पंक्तियां देखेंगे। थोड़ा अपन अभंग को थोड़ा गीत में गाएंगे और फिर बाद में शुरू करेंगे। योग याग विधि येने नवे सिद्धी, योग याग विधी येने नवे सिद्धी, वायाची उपाधी दंभ धर्म, वायाची उपाधी दंभ धर्म, भावे विना देव न कळे निसंदेह, भावे विना देव न कळे निसंदेह, गुरु विन अनुभव कैसा कळे, गुरु विन अनुभव कैसा कळे, तपो विन दैवत दिधल्या विन प्राप्त, तपो विन दैवत दिधल्या विन प्राप्त, गुजे विन हिता कोण सांगे, गुजे विन हिता कोण सांगे, ज्ञानदेव सांगे दृष्टांताची मात, ज्ञानदेव सांगे दृष्टांताची मात. साधूचे संगती तरण पाय, साधूचे संगती तरण पाय, हरिमुखे मना हरिमुखे मना हरिमुखे मना हरिमुखे मना. पुण्याची गणना कोण करी, पुण्याची गणना कोण करी, देवाची ये द्वारी उभा क्षण भरी, देवाची ये द्वारी उभा क्षण भरी. तेने मुक्तेचारी साधियेल्या, तेने मुक्तिचारी साधियेल्या, हरिमुखे म्हणा हरिमुखे म्हणा हरिमुखे म्हणा हरिमुखे म्हणा हरिमुखे म्हणा हरिमुखे म्हणा. योग याग विधी येनी नवे सिद्धी वायाची उपाधी दंभ धर्म भावे विन देव नकळे निसंदेह गुरु विन अनुभव कैसा कळे तपविन दैवत दिधल्या विन प्राप्त गुजे विन हित कोण सांगे ज्ञानदेव सांगे दृष्टांताची मात साधूचे संगती तरुणोपाय हरिमुखे मना हरिमुखे मना पुण्याची गणना कोण करी. तो हम भावे विन देव न कळे निसंदेह गुरु विन अनुभव कैसा करे, इसका विवेचन हम करते हैं। भाव विन देव न कळे निसंदेह हरि विना गुरु विना अनुभव कैसा करे। देखिए, जहाँ भाव है वही देव है, ऐसा ज्ञानेश्वर महाराज ने बताया है। भाव बिना कुछ भी, भाव के बिना कुछ भी होता नहीं है। भाव होगा वही उसी चीज का कोई भी उसका परिणाम होता है। ऐसा हमारे जीवन में भी हम देखते हैं। हम देवल में गए, हम मंदिर में गए, हम कहीं गुरु के पास गए और हमारे अंदर भाव नहीं है, हम केवल ऐसे ही जाके बैठ गए और हमारे अंदर श्रद्धा नहीं है, भाव नहीं है, तो उसका फायदा कुछ भी नहीं होगा।
उसका फल मिलना है तो हमको भाव होना चाहिए। ऐसा तो कहते हैं कि भगवत गीता में बताया है कि निष्काम भाव होना चाहिए, लेकिन वहां भी भाव आया ही है, निष्काम भाव। यानी हमको कोई भी चीज में कामना न रहते हुए आ, कोई कार्य करना है तो वो निष्काम, उसमें भी भाव है, निष्काम भाव। यानी भाव का अर्थ होता है शुद्धता, मलिनता नहीं। जिसमें मलिनता होती है, ज्ञानेश्वर महाराज ने यही बताया है कि जहां मलिनता होती है वो भाव नहीं होता है। जिसमें मलिनता नहीं होती है, शुद्धता होती है, पवित्रता होती है, वही भाव होता है। ऐसा भाव होता है वही देवत्व को प्राप्त होता है। देव का अर्थ होता है शुद्धता, देव का अर्थ होता है देने वाला, देव का अर्थ होता है परम पर, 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 परम तत्व। यानी ऐसा जो भाव हमारे अंदर होता है तभी वो देव देवत्व हमारे अंदर आता है। कोई एक उदाहरण अपन लेते हैं कि शुद्धता का, यदि सोना है और सोना सोना में कचरा है तो उस कचरे को हमको शुद्ध करना पड़ेगा, तभी उस वो शुद्ध होता है। उस कचरे को शुद्ध करना पड़ेगा उस सोने के अंदर से, तब वो सोना शुद्ध बनेगा। ऐसा ही हमारे अंदर का भाव भी शुद्ध होगा तभी हम देव बन सकते हैं, हम अच्छा बन सकते हैं। भावेन देव न कळे निस्संदेह, गुरु बिना अनुभव कैसा करे। और निस्संदेह, ये जो निस्संदेह का यहाँ विश्लेषण दिया है तो निश्चित ही है, इसमें संदेह करने की जरूरत नहीं है। भाव नहीं है तो वहाँ कुछ भी मिलने वाला नहीं है। तुकड़ोजी महाराज का एक भजन है, भाव। तुकड़ोजी महाराज का नहीं, दूसरे किसी का है।
भाव भक्ति हरीशी द्याओ, माझा हरी विकतची घ्याओ। भाव भक्ति हरीशी द्याओ, माझा हरी विकतची घ्याओ। यानी भाव, भक्ति में भाव होना चाहिए। भाव यदि नहीं है तो भक्ति भी नहीं होती है। जो गोपियाँ थी, गोपियाँ गोपियाँ के अंदर कृष्ण के लिए भाव था। गोपियाँ दूध बेचती थी, दही बेचती थी और माखन बेच बेचती थी। तो वो बोलती थी कि मेरा, मेरे कृष्ण को लो, मेरे कान्हा को लो। यानी वो दही भी बेचती और दूध भी बेचती थी, लेकिन उनका भाव क्या था? कान्हा का भाव था, कृष्ण का भाव था, गोविंद का भाव था। गोविंद दामोदर माधवेती। यानी दूध बेचने जाती थी और बोलती थी कि मेरे कृष्ण को लो। यानी उनका भाव उसमें परमात्मा का भाव था। तो गोपियाँ भी अपना दूध बेचती तो उनका दूध बेचा जाता था। उनको बोलते भी थे कि तुम क्या लेके आए हो, दूध लेके आए हो का कृष्ण को लेके आए। लेकिन उनको लगता था कि नहीं, हम दूध के रूप में भी हमारा परमात्मा है और परमात्मा को हम इस दूध में हम देखते हैं तो हमारा दूध जल्दी बिक जाता है, हमारा दही जल्दी बिक जाता है, हमारा माखन जल्दी बिक जाता है। ऐसा ही हम व्यवहार में यदि कोई भी व्यवहार करते समय, कार्य करते समय हमारा भाव परमात्मा का रहता है, हमारा उद्देश्य परमात्मा के लिए रहता है, तो वो काम हमारा आसानी से हो जाता है और हमको उस काम से कोई भी दिक्कत नहीं जाती है, ना हमको तकलीफ नहीं होती है। तो भाव हमारा उसमें होना चाहिए। और जब भाव होता है तो निस्संदेह हमको उस तत्व की प्राप्ति होती है। गुरु बिना अनुभव कैसा करें हम? लेकिन ऐसा है कि भाव, हम गुरु के पास जाते हैं, मंदिर में जाते हैं, मंदिर में जाके मूर्ति की पूजा करते हैं और मूर्ति की पूजा करने के बाद हमको मूर्ति की पूजा क्यों करना है ये भी हमको समझ में आना चाहिए। और हमको ये समझ में नहीं आता है कि मूर्ति की पूजा क्यों करना है।
और हमारे अंदर उसके लिए भाव है भी, लेकिन कौन सा भाव, कैसा भाव, ये समझ में हमको नहीं आता है। तो उस समय हमको गुरु के पास भी जाना पड़ता है। गुरु बिना अनुभव कैसा करे? हमको गुरुदेव भी बताते हैं कि देव यानी क्या होता है। देव, हमको देव का भी अनुभव नहीं होता है। देव यानी गुरुदेव हमको बताते हैं, देव यानी तुम्हारे अंदर की अच्छाई, तुम्हारे अंदर के अच्छे गुण, यही देव है। हम मंदिर में जाते हैं और मूर्ति की पूजा करते हैं, देव की पूजा, भगवान की पूजा करते हैं, लेकिन हम घर में आके आ, किसी के ऊपर क्रोध करते हैं, किसी को कुछ भी हम बोलते हैं, तो फिर वो देव का देव की पूजा करने से, मंदिर में जाने से क्या फायदा है? तो इसका अर्थ हमको कौन बताएगा? गुरु बताएगा कि तुमने मंदिर में जाके पूजा की है, मंदिर में जाके भगवान का दर्शन लिया है, तो इसका अर्थ क्या होगा? तो तुम्हारे जो व्यवहार में है, तुम्हारे व्यवहार में शुद्धता आनी चाहिए। तुम्हारे व्यवहार में शुद्धता नहीं आई तो मंदिर में जाने का भी कुछ फायदा नहीं है ना, तुमको मूर्ति पूजा करने का, भगवान की पूजा करने का फायदा नहीं है। इसलिए इसका गुरु के बिना हमको अनुभव नहीं आएगा। इसलिए गुरु का संपर्क हमारे साथ होना चाहिए, गुरु का सानिध्य हमको होना चाहिए, गुरु गुरु हमारे गुरु की कृपा हमारे ऊपर होनी चाहिए, तभी हम उस अनुभव तक चले जाते हैं। अब हम भूत शुद्धि भी करते हैं, यानी साधना करते हैं, तो साधना में भी हम आ, साधना करते करते कुछ किसी को प्रकाश दिखाई दे, दे, दे दिया है, किसी को आ, कुछ दृश्य दिखाई देता है, तो किसी को कुछ आवाज आ जाती है, ध्वनि आ जाता है, किसी को कुछ ऐसा शरीर में वाइब्रेशन हो जाता है, तो हमको क्या लगता है, साधकों को लगता क्या लगता है कि हमको कुछ प्राप्त हो गया है, क्योंकि हम हमको सजेशन दिया जाता है कि तुम्हारे अंदर वाइब्रेशन, प्रकाश और ध्वनि ये सब होता है, तो तुम उसका अनुभव करो। और इसको ही हम फिर थोड़ा कुछ हमको समझ में आ जाता है, कुछ दिखाई दे देता है, कुछ सुनाई दे देता है, तो हमको क्या लगता है कि हमको प्राप्ति हो गई है। ऐसा करके हम उसी में उलझ जाते हैं और आगे की साधना हम यानी आगे की साधना हम करते नहीं हैं। हमको लगता है कि हम हमको प्राप्त हो गया है। ऐसा करके हम संदेह में पड़ जाते हैं और हमारी साधना कुंठित हो जाती है। तो इसको फिर हमको कौन बताएगा, हमको क्या समझ, कैसे समझ में आएगा कि हम सही रास्ते में हैं क्या नहीं है। इसलिए गुरु बिना अनुभव कैसा करे। यहाँ ज्ञानेश्वर महाराज ने बताया कि गुरु बिना अनुभव, गुरु होगा तभी हमको उसका आगे का अनुभव आएगा, नहीं तो हम वहीं वहीं लटक जाएंगे, लटक जाएंगे। तो भाई न देव न कळे निसंदेह, गुरु बिना अनुभव कैसा करे। गुरु का सानिध्य हमको होना ही चाहिए जब हम अध्यात्म मार्ग में रास्ता चलते हैं। तो तपोविन दैवत दिधल्या विन प्राप्त, गुरु गुजेवी नहीं तो कोण सांगे। तपोविन दैवत, तप, तप किसको कहते हैं? तप या तप का अर्थ होता है गर्माहट, उष्म, उष्मता, उष्णता, उष्मा। तो ये बोलते हैं ताप, ताप यानी गर्माहट, और ताप से ही तप शब्द निर्माण हुआ है। तप का अर्थ होता है शरीर को, मन को तपाना। ये आध्यात्मिक क्षेत्र में तप का अर्थ होता है कि हमको परम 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 तत्व की प्राप्ति करनी है या कोई आ, कुछ सिद्ध करना है तो तप करना पड़ता है। तप करना पड़ता है यानी हमारे शरीर को, मन को तपाना पड़ता है। तो भगवत गीता में सत्रहवें अध्याय के सत्रहवें अध्याय के सत्रहवें श्लोक में बताया गया है तीन प्रकार के तप। तो तपो विन दैवत दिदल्या विन प्राप्त, गुजे विन हित कोण सांगे। तप के बिना दैवत मिलता नहीं है। ज्ञानेश्वर महाराज बोल रहे हैं कि तप के बिना दैवत मिलता नहीं है, यानी देवपन मनुष्य के अंदर आता नहीं है। देवपन का अर्थ क्या होता है कि शुद्धता आती नहीं है। जैसा लोहा होता है, लोहा में जंग लगा होता, होता है तो उस लोहे को तपाना पड़ता है, और लोहे को तपाएंगे तो फिर वो उसका जंग निकल जाता है, उसमें शुद्धता आती है, वो धार आती है और फिर उससे हम काम लेते हैं। वैसा ही सोना होता है, सोना के अंदर भी आ, कुछ मिस्टेक रहता है तो उसको भी तपाते हैं और तपने के बाद उसमें शुद्धता आती है और फिर उसमें उसके जौहर यानी भूषण बनाते हैं, आभूषण बनाते हैं। और वैसे ही जो मट्टी होती है, मट्टी की भी शुद्धता करके उसको रोंद के बढ़िया उसके भी मटके बनाते हैं, क्योंकि मट्टी में भी अशुद्धता होती है तो उसको छानना बुनना सब ऐसा करते हैं और फिर उससे के भी बर्तन बनाते हैं। तो इन्हें तपाना, यानी उसको उसकी शुद्धता करना, ये होता है तप। ऐसे ही हमको परम तत्व की प्राप्ति करनी है, परमात्मा प्राप्ति करनी है या स्वयं की प्राप्ति करनी है तो हमारे, हमको हमारे मन को, हमारे शरीर को तपाना पड़ेगा। लेकिन तपाना कैसा है ये भी हमको समझना चाहिए। तब तीन प्रकार के दिए हैं इस भगवत गीता के सत्रहवें अध्याय में। श्रद्धया परया तप्तं तपस्तत्त्रिविधं नरैः अपला अफलाकाङ्क्षिभिर्युक्तैः सात्विकं तप उच्यते। सत्कारमानपूजार्थं तपोदम्भेन चैव यत् क्रियते तदिहं प्रोक्तं राजसं चलमध्रुवम्। मूढग्राहेणात्मनो यत्पीडया क्रियते तपः परस्योत्साधनार्थार्थं वा तत्तामसमुदाहृतम्। तीन प्रकार के तप दिए हैं। हमको ये तप का भी अर्थ समझना चाहिए, नहीं तो फिर हम तप करते हैं, दुराग्रह का तप कर, करते हैं। दुराग्रह का जो तप होता है ना, उसको कहते हैं तामसिक तप। तीन प्रकार के तप होते हैं, एक तामसिक तप होता है, एक राजसिक तप होता है, एक सात्विक तप होता है। तो हमको सात्विक तप, हम जब तक सात्विक तप नहीं करेंगे तब तक हमको अपने आप की प्राप्ति नहीं होती है, यानी हम स्वयं तक हम नहीं, हम स्वयं को पहचान नहीं सकेंगे, क्योंकि स्वयं के पहचानने के लिए शुद्धता होनी चाहिए, और शुद्धता वो होती है जो सत्वगुण से भरी हुई रहती है। तो हम मूढ़ग्राहेण मूढ़ग्राहेण आत्मानो यत् पीड़या क्रियते तपः परस्योषार्धता परस्यो साधनार्थम वा तत्तामसमुदावृतम, ये बताया गया है। तो ये तप कैसा है? दुराग्रह का है। दुराग्रह पूर्वक करते हैं हम तप। यानी कोई भी चीज हमको यानी भगवत प्राप्ति करनी है या और कुछ सिद्धता प्राप्त करनी है तो हम दुराग्रह रखते हैं कोई भी चीज में। यानी दुराग्रह का अर्थ होता है हट से, यानी हमारा शरीर भी उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, मन भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो भी हम उसको यानी उसको ये करके बांध बांध के हमको उसको करना चाहते हैं। यानी कोई अभी एक उदाहरण देती हूँ मैं, कोई ऐसा अब खा, खाने की चीज हमको कोई खाने का मन गया और उसको हमको तकलीफ, हमारे शरीर को तकलीफ दे रहा है, तो हम क्या करते हैं, उसको छोड़ देते हैं। लेकिन मन हमारा मानता नहीं है, मन मानता नहीं है, बार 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 उसी में जाता है, तो ये दुराग्रह पूर्वक होता है। लेकिन हम उसको ये समझाएंगे कि नहीं, ये चीज खाने से हमारे हमको तकलीफ होती है, हमारी बीमारी बढ़ती है, बार बार हम उसको समझाएंगे तो ये थोड़ा सा समझदारी का समझदारी की बात होगी। तो ऐसा ही समझदारी का तप होता है। कोई तप करते हैं लोग तो बहुत ही उसमें भाव रहता है कि मेरे को इसको सिखाना है, इसको बताना है, इस, इसका बदला लेना है, ये भाव करके तप करते हैं। जैसे हम बताए उदाहरण दे सकते हैं कि रावण हिरण्यकश्यप है, हिरण्य हिरण्याक्ष है, ये जो राक्षस वृत्ति के जो लोग हैं, तो इन्होंने तप किया था और वो तप करके एक पैर में खड़े रहना या एक यानी साल साल खाना नहीं है, तो ये दुराग्रह, इसको बोलते हैं दुराग्रह। कोई कोई आजकल कोई सिद्धि प्राप्त करने के लिए कांटों पे सो, सो जाते हैं, तो उल्टे टांग के बैठ जाते हैं हट से, तो इसको इसको क्या बोलते हैं, तामस तप बोलते हैं। तो इस तामस तप से हमको आत्म प्राप्ति नहीं होती है। और फिर ऐसा तामस तप करके सिद्धि भी प्राप्त हुई तो उसका फल भी हमको अच्छे से उसका उपयोग हम नहीं कर सकते हैं। अब एक बताते हैं कि एक ने तप किया और तप करने के बाद उसका तप खत्म होने के बाद वो पेड़ के नीचे बैठ गया। पेड़ के नीचे बैठने के बाद उसको ऊपर एक पक्षी, उस पेड़ के ऊपर पक्षी बैठा हुआ था, तो वो पक्षी ने उस तपस्वी के ऊपर विष्ठा कर दी। तो उस तप का फल उसको मिल गया था, सिद्धि तो मिल गई थी, लेकिन उसका उपयोग कैसा करना है ये समझ में नहीं आया। तो और उसको उसके तरफ, वो पक्षी के तरफ देखा तो वो पक्षी मर गया। तो उसको लगा कि मेरे को सिद्धि मिल गई, और वो वैसा ही फिर आगे जाके भी लोगों के ऊपर उसका प्रयोग करने लगा। तो ये तप क्या है, उसको सिद्धि तो मिली, तप तो किया, लेकिन उसका उपयोग भी वो ऐसा ही तामस करने लगा। तो ये तामस तप से खुद का भी हित नहीं और दूसरों का भी हित नहीं, ये ऐसा होता है ये तामस तप। और दूसरा तप दूसरा तप होता है राजसिक तप। तो राजसिक तप का अर्थ बताया है, सत्कार मान पूजार्थम तपो दंभेन चैव यत् क्रियते तदिह तदिहं प्रोक्तम राजसम चलमत ध्रुवम। तो कुछ लोग ऐसा तप करते हैं, यानी अच्छा कार्य भी करते हैं, सत्कार्य सत्कार्य के भाव रहता है उनके अंदर, लेकिन सत्कार्य का भाव रहने के बाद भी उनके अंदर दंभ भाव आ जाता है और वो उस उसमें उनकी फला की आसक्ति रहती है। और वो तप फिर मैं उसका उस तप से कुछ धन मांगूंगा और यश मांगूंगा और कीर्ति मांगूंगा, ये उसका यानी अपने कीर्ति के लिए, यश के लिए ही उस तप का उपयोग करता है। तो ये और उसके अंदर चंचलता रहती है, चंचल मन से वो करता रहता है, इसमें उसके अंदर वो अस्थिरता निर्माण होती है हमेशा। तो ये तप क्या है, राजस तप होता है। और सात्विक तप भगवत गीता में बताया है कि वो कैसा तप है, तप है श्रद्धया परया तप्तम तपस्त त्रिविधम नरैः अफलाकांक्षिभिर्युक्तैर् सात्विकम तप उच्यते। सात्विक तप यानी उसमें आकांक्षा, इच्छा, फलाशक्ति कुछ भी नहीं रहती है और उसमें निष्कामता रहती है और श्रद्धा रहती है। पूर्ण श्रद्धा से वो तप करता है, कोई भी चीज प्राप्त करेगा यानी वो करेगा तो उसमें निष्कामता रहेगी और निष्काम निष्कामता रहती है यानी वो लोक कल्याण के लिए, राष्ट्र कल्याण के लिए कोई भी जो उपवास भी करेगा तो वो राष्ट्र कल्याण के लिए करेगा। वो कोई दान भी दान भी मांगता है तो राष्ट्र कार्य के लिए ही मांगेगा। यानी उसका उसको जो सिद्धि भी प्राप्त हुई और भगवान को भी वो प्रार्थना करेगा तो लोक कल्याण के लिए ही वो प्रार्थना करता है। तो ऐसे ही तीन प्रकार के तप इसमें बताया है। तो ये तप, सात्विक तप हमारे अंदर हम हमारे अंदर रहता है और हम सात्विक तप हम करते हैं तो ये जगत कल्याण के लिए होता है और उसमें निष्कामता और निष्काम प्रेम भी उसी में आता है। तो तपोविन दैवत और तप, ऐसा तप हम करते हैं तो हमारा शरीर, हमारा मन, हमारी बुद्धि, हमारा आत्मा उस परम तत्व की तरफ जाता है और उसमें देवपन आता है। ऐसे, ऐसा तप सभी संतों ने किया है। यानी जो सात्विक तप है, जो उच्च कोटि का तप है, वो संतों ने किया है और तब उनके अंदर संतपन आता है। दिधल्या विन प्राप्त, और वो जब दिधल्या विन प्राप्त यानी ऐसा तप करके जो भी अपने को मिल, मिलता है वो दूसरे को देता है तो उसको भी फिर मिलता है, ऐसा ज्ञानेश्वर महाराज ने इसमें बताया है। गुजे भी नहीं तो कौन सांगे। और गुज गुज यानी गुह्यता, यानी जो गुपित भगवत गीता के नौवें अध्याय में गुप्त ज्ञान का उल्लेख आता है। यानी मैं गुह्यात गुह्य ऐसा मैं ज्ञान तुमको अर्जुन देता हूँ, ऐसा भगवान ने बताया, यानी वो आत्मज्ञान है। और ये आत्मज्ञान किसी को यानी एकाध ही प्राप्त कर ले करता है, सभी को प्राप्त नहीं होता है और एकाध ही उसके तरफ जाता है। सभी मार्ग चलते हैं लेकिन एकाध ही उस स्थान पर स्थान पर पहुंच जाता है। तो ऐसा वो गुपित ज्ञान है, गुज गुजे भी नहीं तो कौन सांगे। और ये गुज का हित कौन बताता है? गुरु बताते हैं, सदगुरु बताते हैं। अब नचिकेता का हम उदाहरण लेते हैं। गुज ज्ञान उनको जो यमराज है उन्होंने बताया था। कहते हैं कि नचिकेता अपने पिताजी के शब्द का मान रखते हुए यमराज के दरबार में चले गए थे। तो तीन दिन तक वहाँ यमराज के दरबार में रहे और क्योंकि यमराज तीन दिन तक नहीं थे और तीन दिन के बाद आए तो उन्होंने पूछा, आप तीन दिन रुके हो यहाँ तो मैं आपको तीन वर देता हूँ, मैं प्रसन्न हो गया हूँ। तो उन्होंने तीन वर मांगने के लिए प्रस्तुत किया। तो नचिकेता ने वर, ठीक है मैं तीन वर मांगता हूँ, दे दीजिए मेरे, मेरे को। तो उन्होंने बोला कि मेरे पिताजी बहुत गुस्सा में हैं और मैं यहाँ से जाऊंगा भी तो मेरे ऊपर गुस्सा ही करेंगे और ऐसे गुस्से में रहेंगे तो मेरे पिताजी का कल्याण नहीं होगा, इसलिए मेरे पिताजी का गुस्सा शांत हो जाए, ये मेरे को एक वर दीजिए। और उन्होंने तथास्तु बोल के वो वर दिया। फिर दूसरा वर उन्होंने मांगा कि मेरे पिताजी एक दोष में पकड़ा गए हैं, एक पाप में पकड़ा गए हैं, तो उस पाप को दूर करिए जो उन्होंने यज्ञ किया है और उस यज्ञ में ऐसी गैया दान दान दी है ब्राह्मणों को जो दूध नहीं देती है, सींग टूटे हुए है, कोई लंगड़ी गैया है, कोई बूढ़ी गैया है, कोई बीमार गैया है, ऐसी गैया उनको उन्होंने दान दिया है तो इसका कुछ उनको दोष लगा है, उनको पाप लगा है, उस पाप से मुक्त हो जाए। तो उन्होंने बोले तथास्तु, ये भी तुम ले लो। फिर उन्होंने तीसरा वर मांगा कि मेरे को अब आत्मज्ञान दीजिए। तो वो बोल रहे हैं कि आत्मज्ञान तुमको मैं नहीं दे सकता हूँ क्योंकि तुम छोटा है अभी और तुम नादान हो। सात साल का बच्चा आत्मज्ञान मांग रहा है और आत्मज्ञान छोटे बच्चों को देके क्या होगा? तो बोलने ल, बोलने लगा कि मेरा आत्मज्ञान ही दीजिए, मेरे को दूसरा कुछ नहीं चाहिए। तो ये गुज जो है, ये गुज मैं नहीं दे सकता हूँ, इसके लिए बड़ा होना पड़ेगा, वृद्ध बुजुर्ग होना पड़ेगा तब। तो बुजुर्ग का अर्थ क्या होता है? बुजुर्ग का अर्थ शरीर से बुजुर्ग नहीं होना है। हम बुजुर्ग होने के बाद बोलते हैं कि हमारे हम हमेशा आ, कुछ ऐसा ही आ, लोगों के बीच जाते हैं तो आ, कुछ अच्छी बातें बताए हैं तो बोलते हैं कि अभी हमारी उम्र नहीं है सुनने की, अभी तो खेल कूद की उम्र है और हमको अभी लिखना पढ़ना है, नौकरी चाकरी करना है। कुछ बड़े लोग बोलते हैं कि नहीं हमको अभी पैसा कमाना है और पैसा कमा के उसमें हमारे बाल बच्चों की शादी करना है, अभी हमारा परमार्थ करने का समय नहीं आया है, तो हम बुजुर्ग हो जाएंगे, बूढ़े हो जाएंगे तब हम करेंगे। तो बुजुर्ग का अर्थ क्या होता है? बुजुर्ग का अर्थ होता है समझदारी। हमारे अंदर जब तक समझदारी नहीं है तब तक हम आत्मज्ञान के लिए प्राप्त नहीं होंगे। और ये समझदारी, छोटा नचिकेता था लेकिन उस ऊपर उसके अंदर पूरी समझदारी आई। तो आत्मज्ञान प्राप्त करने के लिए ये गुज गुज हमको समझने के लिए बुढ़ापा नहीं होना चाहिए, यानी उम्र की बात नहीं होती है, माने बूढ़े उम्र की बात नहीं होती है, समझदारी की बात होती है। तो नचिकेता बोलता है कि मेरे को वो गुज दीजिए। तो वो बोल रहे हैं कि यमराज की तुमको मैं ये नहीं देता हूँ, मैं तुमको हाथी घोड़ा राजपाट सब कुछ देता हूँ, लेकिन ये गुज नहीं बताऊंगा। लेकिन जो जिज्ञासु होता है वो जिज्ञासु जो जिज्ञासु को जो चाहिए वही वो मांगेगा, दूसरा नहीं मांगेगा। और उसने वो गुज मांग लिया। तो गुज देने उसकी तत्परता और उसकी जिज्ञासा और उसका जो आ, उसकी जो पवित्रता और उसके अंदर की जो लाल उसके अंदर जो आतुरता थी, वो आतुरता देख के यमराज ने उनको गुज बता दिया कि आत्मज्ञान जो होता है वो सर्वश्रेष्ठ होता है और ये परम तत्व को प्राप्त करने के लिए उनको फिर बहुत सारा ज्ञान साधना भी बताई और उन्होंने वो फिर प्राप्त कर लिया। तो तपोविना गुजे बिना ही तो कौन सांगे, ऐसा गुज कौन सांग, कौन कौन बताता है कि वो वही जो उसका अधिकारी गुरु होता है वही बताता है। ज्ञानदेव सांगे दृष्टांची मात साधूचे संगती तरुण उपाय। ज्ञानदेव बता रहे हैं कि दृष्टांताची मात, ज्ञानेश्वर महाराज कह रहे हैं कि ये जो ज्ञान है, ये ज्ञान साधु के संगति में रह के ही हमको मिलेगा। साधु किसको कहते हैं? साधु का अर्थ होता है जिसने मन को साधा है वो साधु। साधु कोई कपड़े से या दाढ़ी बढ़ाने से या कोई आ, अंग में भस्म लगाने से नहीं होता है, ऐसा उन्होंने बताया है। एक तुकडोजी महाराज का भजन है। तुकडोजी महाराज कहते हैं साधु का जो साधु किसको कहते हैं? साधू नावाने साधू होत नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे। अंगी नाही ज्ञान म्हणे साधू मला मान, अंगी नाही ज्ञान म्हणे साधू मला मान, साधू नावाने साधू होत नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे।
अस्वलीच्या अंगावर मोठ्या मोठ्या जटा, अस्वलीच्या अंगावर मोठ्या मोठ्या जटा, पारधी लंगोटीने दिसे त्यागी मोठा, पारधी लंगोटीने दिसे त्यागी मोठा, कुत्र्याच्या अंगावर भगव्याची छटा, कुत्र्याच्या अंगावर भगव्याची छटा, गाढवाच्या अंगी नाही भस्माचा तोटा, गाढवाच्या अंगी नाही भस्माचा तोटा, साधू नावाने साधू होत नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे, साधू हॉटेलचा चहा पाणी नाही रे। यानी साधु का, साधु की हम यहाँ व्याख्या करते हैं तो साधु किसको कहना चाहिए? ज्ञानेश्वर महाराज बोल रहे हैं कि साधु की संगति तरुणोपाय, साधु की संगति में ही हमारा तरने का उपाय है, दूसरा उपाय ही नहीं है। तो कौन से साधु की हमको संगति करनी पड़ेगी? जो भगवे कपड़े पहन के घूम रहा है उसको साधु मान के उसके पीछे में हम जाए, दाढ़ी बढ़ा के जो साधु बना है उसके पीछे हम जाए, या भस्म लगाया है, तो ये तो उन्होंने ज्ञान तुकडोजी महाराज ने अच्छा बताया है कि ये तो सब ऊपर का जो भेष है वो भेष तो हम जानवर के भी ऊपर देख, देख सकते हैं, तो फिर वो साधु होगा क्या? तो हम साधु किसको कहेंगे? साधु जिसके अंग में साधुता आई है, यानी भगवे कपड़ा का उनका मन, भगवे भगवा का अर्थ क्या होता है? वैराग्य का, जिसके अंदर वैराग्य है, जिसके अंदर त्याग, त्याग है, जो अपने लिए कुछ नहीं करता है, जो सब जनता के लिए कर रहा है, जो सब लोक कल्याण के लिए कर रहा है, ऐसा उसके अंदर जो त्याग की भावना है, जो वैराग्य की भावना है, वो साधु होता है। साधु कपड़े पहनने यानी भगवे कपड़े पहनने से नहीं होता है। ऐसा साधु का हमको संग करना चाहिए, ऐसा साधु के हमको वचन सुनना चाहिए। जब ऐसे साधु का हम वचन सुनेंगे तो हमारे अंदर भी परिवर्तन हो जाता है।
एकनाथ महाराज के पास एक माताराम आई, बुढ़िया आई और बोलती है कि मेरे बच्चे, मेरा नाती गुड़ बहुत खाता है और वो, वो छोड़ता नहीं है, उसके ऊपर बहुत, उसके शरीर के ऊपर बहुत ही दाने निकले हैं, खाज खुजली हुई है, सुनता नहीं, इसको गुड़ छोड़ने के लिए बोल रहे हैं तो नहीं छोड़ता है, उसी का उसका एलर्जी हो गई है। तो एकनाथ महाराज बोलते हैं कि बेटा तू माता माता जी आप अगले हफ्ते में आ जाइए, फिर मैं बताऊंगा। तो दूसरे हफ्ते में आई तो उन्होंने उस बालक के पीठ पर हाथ घुमाया और बोलते हैं कि बेटा तुम गुड़ छोड़ देना। और फिर वो चली गई माता अपने नाती को लेके, और फिर दूसरे हफ्ते में आई, बोलते हैं महाराज जी मेरे नाती ने गुड़ छोड़ दिया है और उसकी खुजली भी खत्म हो गई, लेकिन मेरे को एक रहस्य बताइए, आपने जो आठ दिन बिताए, आठ दिन के पहले ही आप बता देते हैं कि गुड़ छोड़ दो, तो इतना दिन नहीं लगता मेरे नाती को, कितनी तकलीफ हो गई है। तो एकनाथ महाराज बोलते हैं कि माता गुड़ मैं भी खाता था, मैं छोड़ सकता हूँ क्या? पहले मैंने अपना अनुभव लिया और फिर मैं उसको बताया हूँ, मैं छोड़ सकता हूँ तो वो अगला भी छोड़ेगा, और मैं नहीं छोड़ सकता तो वो कैसा छोड़ सकता है। तो साधु क्या करता है, संत क्या करता है, पहले अपने अंदर उसका अनुभव लेता है और फिर वो दूसरों को बताता है, तो उसका परिणाम दूसरे पे होता है। तो इसको कहते हैं साधुता। कोई लंगोटी लेके, लंगोटी लगा के घूमता है और हम कितना बड़ा त्यागी है ऐसा बोलते हैं, तो वो ऊपर के भाव त्याग का त्याग के है, लेकिन अंदर उसने अपने मन को, मन के अंदर से वस्तुएं त्यागी है क्या? बाहर तो कपड़े का त्याग किया है, लेकिन अंदर तो इतना वासना तृष्णा से व्यक्ति भरा हुआ है, साधु भरा हुआ है, तो उसका परिणाम नहीं आएगा। तो जो वासना है, तृष्णा है, अपेक्षाएं हैं, ये हमारे अंदर की खत्म होनी चाहिए। या हम उस वासना तृष्णा को हम पहचान पाए कि इसको तो वासना बोलते, इसने तृष्णा बोलते हैं, तो इसको हम कैसे उससे दूर हो जाए, हम उसको कैसा उससे बाहर निकले।
लेकिन हम बताएंगे लोगों को कि नहीं तुम ये त्यागो वो त्यागो, और हम खुद उसमें भरे हुए हैं, गुस्सा से भरे हुए हैं, हम राग से भरे हुए हैं, और हम लोगों को बोलेंगे कि तुम राग छोड़ो, गुस्सा मत करो, तो ये नहीं होगा। पहले हमारे अंदर वो भाव आने चाहिए, शुद्धता के भाव आने चाहिए। राग के बदले हमको निष्काम प्रेमता हमारे अंदर आनी चाहिए। निष्काम प्रेम कर रहे हैं क्या? हमारे अंदर निष्काम प्रेम प्रेम तो नहीं है। तो फिर हमारे अंदर द्वेष है, तो द्वेष के बदले हमारे अंदर क्षमता है क्या? हम किसी के ऊपर क्षमा भाव हमारे अंदर है क्या? क्षमा का भाव हमारे अंदर होगा तो हम दूसरों को भी बोलेंगे कि तुम द्वेष छोड़ो, लेकिन हम दूसरों को द्वेष छोड़ने के लिए बोलते हैं और हमारे अंदर क्षमा का भाव नहीं है, तो ये साधुता नहीं है। केवल हम प्रवचन करके हम प्रवचन में बताएंगे तो इसका परिणाम प्रवचन से नहीं होगा। इसलिए गुरु के पास हमको जाके इसका निवारण करना चाहिए, इसका निरासन करना चाहिए, और गुरु जो बताते हैं उसको हमको सुन सुनना चाहिए और सुन के हमको उनके उनके बताए जैसा हमको आचरण में लाना चाहिए। जो आचरण करता है वही साधु होता है। गाढवाच्या अंगी नाही भस्माचा तोटा, भस्म लगाता है व्यक्ति और अपनी साधुता प्रकट करता है, तो ये साधुता नहीं है। भस्म तो गधे के शरीर में बहुत होता है, इसलिए वो गधा साधु हो गया क्या, संत हो गया क्या? नहीं। तो ये सब ऊपर के जो दिखा दिखावा है, इसके इससे इस इससे ज्यादा हमको अंदर से हमको रंगना पड़ेगा। जब हम अंदर के रंग में रंग जाते हैं तो हमारा उद्धार होगा, हम अपने परम तत्व तक जाएंगे, अपने परम तत्व की प्राप्ति कर सकते हैं। नहीं तो हम जहाँ है वही बैठे रहेंगे। जन्म मिला है हमको मनुष्य का, और जन्म लेने के बाद भी हम गाढ़ा ही बन के यानी गधा ही बन के रहेंगे, कुतरा कुत्ता ही बन के रहेंगे तो नहीं बनेगा। इसलिए ज्ञानेश्वर महाराज बोलते हैं कि तुमको परम प्राप्ति के मार्ग भी चलना है तो साधु की संगति करो। सत्संगति की सत्संग सत्संगति में हमेशा अपने आप को धो, अपने मन को धो, अपने बुद्धि को धो, और जब हम अपने मन को, बुद्धि को धोएंगे तो हमारी शुद्धता होगी और हम उस परम तत्व तक जाएंगे। तो यह, यह हमको गुरु का ज्ञान, गुरु हमको बार-बार बताते हैं, बार-बार हमको सजेशन देते हैं, लेकिन हम गुरु का हम सुनते, सुनते नहीं हैं, सुनते भी हैं तो हम उसमें हमारे गुरु ने ऐसा बोला वैसा बोला, हम उस, उनका उनके शब्द का परिणाम यानी दूसरा उल्टा अर्थ कर लेते हैं। लेकिन गुरु तो कुम्हार के जैसे हैं। कुम्हार जैसा होता है कि मटका बनाता है और मटके को पका है उन्हें पकने तक उसको मारता रहता है। तो गुरु, गुरु, गुरु ने जो हमको बताया तो उसको हमको आ, बुरा नहीं मानना चाहिए और हमारा, हमारा सुधार करना चाहिए। गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़ी गड़ी काढ़े कोट, अंतर हाथ सहारा दे मारे बाहर मारे चोट। गुरु हमको हमेशा चोट मारते रहते हैं। कभी हम गुरु के पास जाए और गुरु के पास हम बताए कि हमको गुरुदेव ये ऐसा दिखाई दिया वैसा दिखाई दिया, तो उसमें हम तो गुरु क्या कहते हैं कि तुमको जो दिखा है वो सब झूठ है, तुम सब ढोंग कर रहे हो, तुम ये सब अपनी बड़ाई कर रहे हो, तुम पहले अपनी साधना करो, साधना के लिए हमको प्रस्तुत करते हैं, तुम अपना दंभ दिखा रहे हो, तुम अपना बड़ेपना दिखा रहा रहे हो, ऐसा हमको बोल देते हैं। और गुरु हमको वहां से फिर बाहर निकालते हैं तो हमारे अंदर बड़ी चोट लग जाती है, हमको बड़ा बुरा लग जाता है और हम तलमला हो जाते हैं और हम साधना भी छोड़ देते हैं। लेकिन इस ये गलत है। हमको गुरु से गुज प्राप्त करना है, गुरु से गुह्यता प्राप्त करना है, तो गुरु जो हमको चोट मार रहे हैं तो ये हमारे हित के लिए ही है। ये गुरु जो हमको आ, कभी गुस्सा कर देते हैं, कभी कुछ बोल देते हैं, तो उनका कुछ उद्देश्य ऐसा नहीं का अप, अपमान कर रहे हैं, तुम्हारा तुमको आ, तुम्हारा अहित है, अकल्याण है, ये भाव उसके उनके अंदर नहीं रहता है। लेकिन हमको लगता है कि हमको दूर कर दिया है, हमको ऐसा बोल दिया है, वैसा बोल दिया है, और हम उनका विपरीत अर्थ निकाल के हम उनसे दूर हो जाते हैं। लेकिन नहीं, गुरु हमारा पिता है, हमारी माता है, हमारा हमारा भगवान है, क्योंकि माता पिता ही हमको डांट के हमको अच्छे मार्ग पे लेके जाते हैं, हमको हमारा हित करते हैं, हमारा कल्याण करते हैं। तो अंदर में उनकी करुणा भाव रहता है और बाहर हमको ऐसा ही दिखाई देते हैं, लेकिन हम उसमें बुरा मान के हम, हम साधना से दूर चले जाते हैं। तो ज्ञानेश्वर महाराज का कहना यही है कि गुरु विन यानी गुजे बिना हित कौन सांगे। गुज प्राप्त करना है तो गुरु ही कह, कहते हैं और गुरु ही उसको आ, उसका निवारण करते हैं जो दोषों का, और आत्मकल्याण का जो मार्ग है वो आत्मकल्याण तक हमको वही लेके जाते हैं। मेरा तार प्रभु से जोड़े ऐसा कोई संत मिले, मेरा तार प्रभु से जोड़े ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई गुरु मिले, मेरा तार प्रभु से जोड़े ऐसा कोई संत मिले। मन मोह माया में जाता है, इसे हरि भजन न सुहाता है, इसे हरि भजन न सुहाता है, मेरे मन का रसता मोड़े ऐसा कोई संत मिले, मेरे मन का रसता मोड़े ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई गुरु मिले, मेरा तार प्रभु से जोड़े ऐसा कोई संत मिले। मैं मूढ़ बड़ा अज्ञानी हूँ, मैं मूढ़ बड़ा अज्ञानी हूँ, मैं पापी बड़ा नादानी हूँ, मैं पापी बड़ा नादानी हूँ, मुझे मारे ज्ञान के गोले ऐसा कोई संत मिले, मुझे मारे ज्ञान के गोले ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई गुरु मिले, मेरा तार प्रभु से जोड़े, ऐसा कोई संत मिले। मेरा तार प्रभु से जोड़े, ऐसा कोई गुरु मिले। इस जन्म में, इस जग में नहीं कोई मेरा, इस जग में नहीं कोई मेरा। सब एक आसरा है तेरा, सब एक आसरा है तेरा। मेरी बाह पकड़ना छोड़े, ऐसा कोई संत मिले। मेरी बाह पकड़ना छोड़े, ऐसा कोई गुरु मिले। ऐसा कोई संत मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई साधु मिले, ऐसा कोई गुरु मिले। मेरी, मेरा तार प्रभु से जोड़े, ऐसा कोई संत मिले। मेरा तार प्रभु से जोड़े, ऐसा कोई गुरु मिले। तो ऐसे हमको गुरुदेव मिले हैं और हमारा मन का मोह माया का पर्दा जो है वो हमेशा हटाने के लिए प्रस्तुत रहते हैं। अब हमको प्रस्तुत होना है कि हमारी माया मोह का पर्दा हट जाए और उस प्रभु का हमको दर्शन हो जाए, उस प्रभु से हमको जोड़ दे। हम अज्ञानी है, मूढ़ है, पापी है, दानी ना दान करने वाले हैं, हम केवल बस अब ग्रहण करने करते रहते हैं, लेकिन देने की भावना नहीं होती है। यानी जो देना है तो हम दोष भी दे और अच्छाई भी गुरु को दे तो हमको फिर से हमको अच्छाई मिलेगी और गुरु हमारे जो अज्ञानता है, जो दुर्भाव है, वो हमारे खत्म कर देंगे। और हम गुरुदेव से इतनी प्रार्थना करते हैं कि मेरी बाह पकड़ना छोड़े, ऐसा कोई गुरु मिले, यानी हमारी कभी बाह नहीं छोड़े और हम उनके आसरा से, हमको सहारा से हम चलते रहे। यही भाव करते हुए आज का जो पांचवा अभंग है ज्ञानेश्वर Ved Haripath का, उसका हम यहाँ जो क्लास है समाप्त करते हैं। समय हो गया है, तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने मेरे को सेवा करने का अवसर दिया है और गुरु कृपा से आ, मेरे को भी थोड़ा सेवा करने का अवसर मिला है, तो मैं आप सभी को बहुत धन्यवाद देती हूँ, प्रणाम करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ। आप सभी लोग हाथ जोड़िएगा। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शांति शांति शांतिः। पुनः सभी को प्रणाम।
धन्यवाद माई हरिओम।
हरिओम माँ हरि।
धन्यवाद। हरिओम हरिओम हरिओम, सबका हरिओम।
हरिओम।